हाय फ्रेंड्स, wompower में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि एजिंग के साइन आजकल कितने ज़्यादा लोगों पे हावी होते जा रहे हैं। पहले जहां एजिंग चालीस से पचास साल चालीस से पचास साल के लोगों को इम्पैक्ट करती थी, आज वही एजिंग के साइन तीस से पैंतीस साल की लेडीज़ को प्रभावित कर रही हैं। इसके रीज़न बहुत सारे हो सकते हैं, चाहे वो अपनी skin का ख्याल ना रखती हो, चाहे वो प्रॉपर नींद ना ले रही हो, या टाइम से खाना ना खा पा रही हो, या फिर तनाव। तनाव भी इसका बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है। तो आज मैं आपको एंटी एजिंग के लिए कुछ ऐसे टिप्स देने जा रही हूँ रही हूँ कि आप अपनी जेब से एक पैसा खर्च किए बगैर आप घर पर रहकर ही अपनी skin का ख्याल रख सकते हैं। बहुत महंगे महंगे ट्रीटमेंट्स जो आपको skin क्लिनिक में जाकर मिलते थे, जो कि काफ़ी कॉस्टली होते थे, उन सब की ज़रूरत। चलते हैं, वीडियो कंटिन्यू करते हैं, मगर उससे पहले मैं किरण कश्यप, ये आप सबके हित के लिए मैं ऐसे ही वीडियोस, ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस हमेशा लाती रहती हूँ। तो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन अभी दबा दीजिएगा, क्योंकि उसके बाद वीडियो में मशगूल हो जाने वाले हैं और आपको आपको लाइक का बटन दबाना याद ही नहीं रहेगा। तो अभी गुजारिश है कि प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब। आइए फ्रेंड्स, वीडियो कंटिन्यू करते हैं। और सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि आपको एंटी एजिंग के लिए घर पर ही रहकर क्या करना होगा। सबसे पहले तो आप अपनी skin care पर बहुत ज़्यादा skin care पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा। अगर आपको एजिंग के साइन दिखने लगे हैं तो आपको अपनी skin care पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। जैसे कि जब भी आप इवनिंग में सोने जाती हैं तो आपको अपने फेस वॉश करने करने की एक आदत बना लेनी होगी और इसे अपने डेली रूटीन लाइफ में फॉलो करना होगा हमेशा, क्योंकि अगर आप एक हेल्दी और ग्लोइंग skin चाहती हैं तो आपको ये छोटा सा तकल्लुफ उठाना ही पड़ेगा कि एवरी नाइट आपको skin वॉश करनी है, then skin को मॉइस्चराइज करना है अच्छे से, और उसके बाद ही आपको सोने जाना है। ये आप ज़रूर ध्यान रखिए। तो यही टिप्स है नंबर वन मेरा आपके लिए कि सबसे पहले आप अपनी skin को नरिश कीजिए, अपनी skin की मालिश कीजिए।
आमंड ऑयल
आमंड ऑयल में विटामिन ई बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया, जो आपकी skin में कोलेजन प्रोसेस को हाई कर देते हैं और आपकी skin को नरिश करते हैं। और तो जब भी नाइट में आप सोने जाएं उससे पहले आप फेस वॉश कीजिए, then उसके बाद कुछ बूंदे कुछ बूंदे आमंड ऑयल की हथेली पर लीजिए, उन्हें दोनों अपने दोनों हाथों से स्क्रब कीजिए, then अपने चेहरे को ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन में आपको हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है। इससे क्या होगा, आपकी skin हेल्दी होगी प्लस ग्लोइंग होगी।
और एक रात में ही आपको असर देखने को मिलेगा। अलावा आप विटामिन ई का यूज़ कर सकती हैं। विटामिन ई से आपको विटामिन ई के लिए आप विटामिन ई कैप्सूल आप यूज़ कर सकती हैं। Otherwise vitamin E rich cream market में बहुत सारी अवेलेबल हैं। ऐसी क्रीम आपको यूज़ करनी है जिसमें विटामिन ई की मात्रा बहुत ज़्यादा हो, तो वो आपके लिए नाइट क्रीम का भी काम करेगी बहुत अच्छे से। तो प्रोसेस वही है कि आपको फेस वॉश करना है, then उस नाइट क्रीम को, या अगर इस टाइम नाइट क्रीम नहीं अवेलेबल हो तो आप विटामिन ई के कैप्सूल का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा तीसरा टिप्स ये है कि आप एलोवेरा जेल का अपनी skin पर यूज़ कर सकते हैं। कोशिश कीजिए कि फ्रेश एलोवेरा जेल आप यूज़ करें। अगर नहीं कर सकते हैं तो बहुत सारे एलोवेरा जेल मौजूद हैं, आप मार्केट से लेकर आइए और एज यूजुअल फेस वॉश करने के बाद आप अपनी skin पे जेल की मसाज कीजिए। Then आप सोने जाइए, आपकी बॉडी अंदर से हील होना, मतलब आपकी बॉडी फुल नाइट अंदर से हील होगी, जिसका असर आपको मॉर्निंग में देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपको पानी पीने का अपना बहुत ध्यान रखना है। पसीने के थ्रू पानी हमेशा निकलता ही रहता है, तो आपको पानी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि आपको आठ से दस गिलास पानी, ये तो सभी को मालूम है कि आठ से दस गिलास पानी ज़रूरी है पीने के लिए। तो आप एक क्वांटिटी हमेशा याद रखिए कि मुझे आठ से दस गिलास पानी पीना ही पीना है। किसी भी सिचुएशन में हूँ मैं, मुझे आठ से दस गिलास पानी मिनिमम पीना ही पीना है। इससे क्या होगा, आपकी बॉडी अंदर से, आपकी जो skin है वो अंदर से हाइड्रेट होगी और skin में एक लचीलापन आएगा और skin आपकी ग्लो करेगी। तो यही था मेरा चौथा टिप्स। और पांचवा टिप्स ये है कि आप कि आप फल ज़रूर खाएं और कोशिश कीजिए कि हफ्ते में आप पांच तरीके के फल ज़रूर खाएं, क्योंकि इससे अलग अलग तरह का पोषण आपकी skin को मिलता रहेगा और skin आपकी हमेशा यंग और हमेशा हेल्दी और हमेशा यंग और हमेशा ग्लो करेगी। तो इसका आप ज़रूर ध्यान रखें कि मतलब आप, आपको इवनिंग के time vitamin E rich cream का यूज़ करना है। अदरवाइज आमंड ऑयल है तो आमंड ऑयल का आप, ये सब भी अवेलेबल नहीं है तो आप एलोवेरा जेल का यूज़ कर सकती हैं। इसके अलावा आपको अपने खाने पीने का ध्यान रखना होगा। फ्रूट आपकी skin को पोषण देते हैं, आपकी skin को लचीला बनाते हैं, आपकी skin में कोलेजन प्रोसेस को हाई कर देते हैं। तो कोशिश कीजिए कि वीक में आप तीन से चार फ्रूट, पाँच तीन से चार फ्रूट आप ज़रूर लें। इसके अलावा आपको तनाव दूर करने के लिए मेडिटेशन करनी होगी। आप मॉर्निंग में उठें, मेडिटेशन करें, then अपने नींद का प्रोसेस का भी ध्यान रखना होगा। जितना skin को खाना पीना ज़रूरी है उतना ही skin के लिए आराम भी उतना ही ज़रूरी है। अगर आप आराम नहीं करेंगी तो ये बॉडी skin अंदर से सिकुड़ना शुरू कर देती है और झुर्रियों का रूप ले लेती है। तो आपको तनाव कम करना पड़ेगा, अपने तनाव कम करना पड़ेगा, अपने खाने के प्रोसेस पे ध्यान रखना पड़ खाने के प्रोसेस को ध्यान रखना होगा और अपनी नींद भी प्रॉपर लेनी होगी। इसके अलावा मॉर्निंग में में जब आप उठते हैं तो आप चेहरे को वॉश कर लीजिए, then then इसके बाद आप कोई भी लोशन आप अपनी skin पे लगा लीजिए। उससे होगा क्या कि आपकी skin को प्रॉपर डाइट मिल जाएगी और अगर उसको प्रॉपर डाइट मिल जाएगी तो आपकी skin ऑब्वियसली हेल्दी हो जाएगी और ग्लोइंग हो जाएगी और लचीली हो जाएगी। और ये प्रोसेस आप फॉलो करके देखिए, आपसे आपकी खूबसूरती का राज लोग भी जानना चाहेंगे कि आजकल आप ऐसा क्या डिफरेंट कर रही हैं जो आपकी खूबसूरती में इतना चेंज आया है। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए tata, bye bye and good night.